Welcome दोस्तों, आज आपके लिए लेके आ चुका हूं OnePlus 12R 5G smartphone और इसकी डिजाइन देख सकते हो भाई साहब काफी ज्यादा अमेजिंग है। बैक में और फ्रंट में दोनों में कर्व डिजाइन मिलती है, बीच के अंदर मेटल फ्रेम है जो इसकी बिल्ड क्वालिटी को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाती है। बैक साइड में ग्लास और 120 twenty hertz three D curved AMOLED display मिलती है। स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 प्रोसेसर और इसको यूज करने के लिए 5500 mAh बैटरी जो इस स्मार्टफोन को पूरा दिन आसानी से चला देगी और चार्ज करने के लिए 100 वोल्ट चार्जर एडेप्टर मिलता है। लेकिन आज मैं आपको इस स्मार्टफोन के अमेजिंग Hidden Features बताऊंगा। अगर आपने इसको खरीदने का सोचा है या फिर खरीद चुके हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो। इस वीडियो में इस स्मार्टफोन के मजेदार फीचर्स पता चल जाएंगे। तो बिना किसी देरी के फटाफट से करते हैं स्टार्ट। इस स्मार्टफोन के अंदर सबसे पहले बता देता हूं, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर बीच में है जो और भी काफी ज्यादा कंफर्ट हो जाता है। और स्मार्टफोन को जैसे लॉक करके अनलॉक करते हो तो ये लाइव वॉलपेपर देखने को मिलते हैं जिसको आप चेंज भी कर सकते हो और स्मार्टफोन को और ज्यादा मजेदार बनाता है। होम स्क्रीन पर टैप करके रखना है, वॉलपेपर का ऑप्शन मिलता है जिसमें देख सकते हो बहुत ही अमेजिंग लाइव वॉलपेपर देखने को मिलेंगे जो आप अपने अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हो। इसके बाद में आपको बैक आना है और सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है स्मार्टफोन को और मजेदार बनाने के लिए। वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिलेगा जिसको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में इसमें काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर कैनवास हो गया, कस्टम पैटर्न हो गया, जो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर अलग-अलग कलर चेंज करके ड्राइंग बना सकते हो, जो आपको लॉक स्मार्टफोन को लॉक करने पर देखने को मिलती है। इसके बाद में आपको इस तरीके से बैक आना है। बैक आने के बाद में देखोगे यहाँ पर आप अपनी खुद की फोटो के साथ में नेम भी लिख सकते हो और ये मिल जाता है ओमोजी का ऑप्शन जो मैंने सेट करके रखा है, जिसमें काफी मजेदार ओमोजी भी लगा सकते हो आप लॉक स्क्रीन के ऊपर। नीचे आने के बाद में सिस्टम के नीचे यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं ये लाइव एनिमेशन के साथ में, और जो नीचे डेट एंड टाइम शो हो रहा है उसका भी आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग कलर चेंज कर सकते हो, फिर अप्लाई कर देना है। जब स्मार्टफोन लॉक होगा तो यहाँ पर ऐसा एनिमेशन के साथ में दिखाई देगा। और इसके अंदर आपको और ज़्यादा मज़ेदार फीचर्स तो देखने को मिल जाते हैं, जैसे ये काफ़ी अच्छी अच्छी क्लॉक वगैरह हो गई। और इसके बाद में आपको ये सारे फीचर्स मिलते हैं जिसमें आपको इंग्लिश के अंदर है जो टाइम दिखाई देगा। और इसमें आप इमेज के ऊपर क्लिक करोगे तो इसमें भी देख सकते हो बहुत सारे इफेक्ट तो मिल जाते हैं। लेकिन अब मैं आपको बताने वाला हूं, बैक आने के बाद में आपको इसमें देखने को मिलेगा फिंगरप्रिंट एनिमेशन। जैसे स्मार्टफोन को मैं लॉक करता हूं तो कुछ ऐसा नॉर्मल फिंगरप्रिंट एनिमेशन दिखाई देता है जब भी अनलॉक करता हूं तो, लेकिन उसको ये कलरफुल बना सकते हो, जैसे ये रेड वाला हो गया, जैसे ये वाला हो गया। जैसे मैंने इसको सेट किया है और सेट करने के बाद में जब भी अनलॉक करूंगा तो यहाँ पर रेड इस तरीके से एनिमेशन दिखाई देगा। इसके बाद में बैक आना है, बैक आने के बाद में एज लाइटिंग का ऑप्शन मिलता है और ये डिस्प्ले एज के साथ में आती है। जब भी आपको कोई भी नोटिफिकेशन या मैसेज आता है तो आप ये वाली लाइट सेट कर देते हो तीनों कलर में से कोई भी, तो आपको कुछ सेकंड के लिए एज के अंदर यहाँ पर डिस्प्ले पर ये लाइट देखने को मिलेगी जो इस स्मार्टफोन को और मजेदार बनाएगी। सबसे ज्यादा मजेदार चीज, इसके अंदर आपको कोई भी ब्लोटवेयर एप्लीकेशन देखने को नहीं मिलती है। ये बहुत ही कमाल की चीज है।
और इसके अलावा अगर आप स्मार्टफोन को एक हाथ से यूज कर रहे हो और एप्लीकेशन ऊपर की साइड में अगर आप इसको ओपन करना चाहते हो वन हैंडेड यूज करते हुए, तो बस एक छोटी सी सेटिंग ऑन कर लेनी है। होम स्क्रीन पर टैप करके रखना है, इधर की तरफ स्लाइड करना है, मोर के ऊपर क्लिक करोगे तो आइकॉन पुल डाउन गेस्चर्स का ऑप्शन मिलेगा, बस इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में आप मोबाइल को एक हाथ से यूज कर रहे हो, बस नीचे से हल्का सा स्लाइड करोगे तो सारी एप्लीकेशन आपके फिंगर के नीचे आ जाएगी और आप इसको डायरेक्ट यहीं से ओपन कर पाओगे। स्मार्टफोन की डिस्प्ले काफी ज्यादा अमेजिंग है। इसके अंदर आपको 1600 नीट्स ब्राइटनेस पीक लेवल मिलता है, तो इसकी ब्राइटनेस फुल करके आप धूप में भी आसानी से विजिबल करवा सकते हो और बेजल्स वगैरह बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। वैसे मैं बाय डिफॉल्ट डिस्प्ले की सेटिंग बता देता हूँ। मोबाइल की सेटिंग में आना है, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के ऊपर क्लिक करोगे तो मोबाइल को अगर नाइट में यूज करते हो तो डार्क मोड यहाँ से ऑन कर सकते हो, जिससे डिस्प्ले का कलर ब्लैक हो जाता है और आंखों के लिए काफी ज्यादा सही होता है। और इसमें एक नेचुरल टोन डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है, अगर आप इसको ऑन कर देते हो और आप कहीं पर भी जाते हो तो उस तरीके से आपको कलर के है जो लाइट के एडवांटेज इस डिस्प्ले के कलर्स देखने को मिलेंगे। नीचे की साइड में आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। वीडियो कलर बूस्ट का ऑप्शन मिलता है, अगर आप इसको ऑन कर देते हो तो नेट, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब वगैरह पर और भी अच्छी क्वालिटी अच्छे कलर्स के साथ में वीडियोग्राफी देख पाओगे। इसके बाद में आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में एडेप्टिव स्लीप का ऑप्शन मिलता है, अगर आप इसको ऑन कर देते हो तो ये वाला फीचर्स मुझे बहुत ही अच्छा लगा। वैसे स्मार्टफोन की डिस्प्ले को बिना टच करे आप स्मार्टफोन की तरफ देख रहे हो तो लाइट ऑफ नहीं होगी। जैसे आप कोई म्यूजिक या फोटोज वगैरह देखते हो तो ये स्मार्टफोन की डिस्प्ले बार बार में ऑफ नहीं होगी। और फाइनली इसमें मिल जाता है स्क्रीन रिफ्रेश रेट का ऑप्शन, जिसके अंदर आप है जो हाई के ऊपर क्लिक करते हो तो 120 हर्ट्ज के ऊपर यूज कर पाओगे, जिससे डिस्प्ले का एक्सपीरियंस और भी ज्यादा फास्ट होगा। गाइज अब मेरे बहुत सारे भाई पूछ रहे हैं कि यार इसके कैमरा के अंदर कौन-कौन से मोड्स मिलते हैं, फ्रंट कैमरा में हम कितनी एमबीपीएस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि रियर कैमरा में आपको सबसे पहले प्रो मोड मिलता है, ठीक है, फिर वीडियो का ऑप्शन मिलेगा जिसमें वाइड एंगल कैमरा से लेकर आप टेन एक्स तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। और रियर कैमरा में आपको फोर के का ऑप्शन मिल जाता है जो सिक्सटी एफ पी एस पर स्विच कर सकते हो। और जैसे इसमें स्टेबलाइजेशन को ऑन करते हो तो ten eighty P sixty F P S पर चला जाता है। और फोटो के अंदर अगर जूमिंग की बात करें तो इसमें फोटो में ओनली ट्वेंटी एक्स ही जूम देखने को मिलेगा। इसके बाद में गाइस पोर्ट्रेट कैमरा का ऑप्शन मिलता है जिसके अंदर टू एक्स ऑप्टिकल जूम तो भाई कम से कम होना चाहिए था इस प्राइस सेगमेंट के अंदर, वो इसमें एक देखने को नहीं मिलता है। वैसे अच्छी फोटोज तो आ जाती है। और मोर कैमरा के अंदर आने के बाद में night mode and high resolution, panorama mode, macro camera, film mode, slow motion, time lapse, long exposure, dual view video, text scanner, T ten shift, ये सारे मोड्स इसमें मिलते हैं। और एक चीज यहाँ पर फ्रंट कैमरा में आप ten eighty P thirty F P S में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। अगर आप स्मार्टफोन को वन हैंडेड यूज करना चाहते हो तो उसके लिए भी एक नया फीचर्स मिल जाता है जो जिसको काफी इजी कर दिया है। बस मोबाइल की सेटिंग में जाना है, एडिशनल सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर वन हैंडेड मोड देखने को मिलेगा।
जिसको यहाँ से ऑन कर देना है। फिर सेटिंग के ऊपर क्लिक करके आपको ये बटन हटाने होंगे, गेस्चर्स के ऊपर क्लिक करना होगा। अब नीचे से बटन भी हट जाएंगे। फिर यहाँ पर एक लाइन देखने को मिल रही है, अगर आप इसको भी हटाना चाहते हो तो बिल्कुल हटा सकते हो। हाइड गेस्चर्स गाइड बार कर देना है। अब बैक आ जाना है, बैक आने के बाद में इसको ऑन कर देना है। अब आप कोई भी स्क्रीन के ऊपर हो, यूट्यूब पर हो, चाहे कोई भी एप्लीकेशन चला रहे हो, बस नीचे से हल्का सा स्लाइड करोगे तो स्क्रीन साइज छोटी हो जाएगी और स्मार्टफोन को वन हैंडेड यूज आसानी से कर पाओगे। इसके बाद में स्मार्टफोन के कुछ स्पेशल फीचर्स भी बता देता हूं। आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है, स्पेशल फीचर्स के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको फ्लेक्सिबल विंडो काफी सारे फीचर्स तो मिलते हैं, लेकिन आपको क्लिक करना है क्विक लॉन्च के ऊपर और इसको ऑन कर देना है। अब नीचे आपको एप्लीकेशन सेट करने का ऑप्शन मिलेगा जो ज्यादा यूज करते हो। जैसे आपको ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है, स्नैपचैट हो गया, ओके, इसको मैं यहाँ पर सेट करूंगा, लेकिन उस, उसके लिए आपको डाउनलोड करना होगा। तो डाउनलोड नहीं है तो मैं बाय डिफॉल्ट कोई दूसरी एप्लीकेशन यहाँ पर पांच आपको सेट करके दिखा देता हूँ। जीमेल हो, हो गया, क्रोम ब्राउजर, ये सारे सेट कर दिए। राइट के ऊपर क्लिक करूंगा तो स्मार्टफोन को मैं जैसे लॉक करके फिंगरप्रिंट से अनलॉक करता हूं तो आपको बस होल्ड एंड प्रेस करके रखना है और आपके सामने ये सारी एप्लीकेशन आ जाएगी और आप इनको डायरेक्ट यहीं से ओपन कर पाओगे। जैसे कोई भी फोन पे को वगैरह आप सेट कर सकते हो, पेमेंट वगैरह करना हो तो अनलॉक किया डायरेक्ट यहीं से सेट कर सकते हो। इसके बाद में आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में नीचे बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, लेकिन एक ऑप्शन बता देता हूँ, गेस्चर्स एंड मोशन के ऊपर क्लिक करते हो तो इसमें एयर गेस्चर्स का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर काफी हाइट तरीके से है, लेकिन इसको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में क्या होगा, अगर आपका स्मार्टफोन टेबल पर कहीं पर रखा हुआ है या फिर आपके हाथ में है तो आप इसको कुछ अमेजिंग तरीके से भी रिसीव कर सकते हो। जैसे कॉल आ रहा है, बस आप इस तरीके से फ्लिप करोगे तो कॉल अटेंड हो जाएगा। इसके बाद में आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को तो मिल जाते हैं। स्क्रीन ऑफ गेस्चर्स का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप सभी स्मार्टफोन में देखने को मिलता है, इसमें भी देखने को मिल जाता है। लेकिन देखते ही ये किस तरीके से काम करता है। जैसे ओ बनाओगे तो ओपन कैमरा हो जाएगा, वीक टॉर्च ऑन हो जाती है और डब्लू, डब्लू के अंदर आप और इन तीनों के अंदर कस्टमाइजेशन कर सकते हो। जैसे मैं कोई दूसरी एप्लीकेशन सेट कर देता हूं। अब स्मार्टफोन को लॉक किया, लॉक करने के बाद में ओ ड्रॉ करते ही स्मार्टफोन में कुछ इस तरीके से एक बार करके दिखा देता हूं। ओके, यहाँ पर फटाफट से कैमरा ओपन हो गया और इस तरीके से मैं we draw करता हूँ तो इसमें टॉर्च लाइट ऑन हो जाती है। और जो मैंने डब्लू की जगह पर फोटोज का ऑप्शन रखा था तो इसके अंदर आपको अनलॉक करना होगा और डायरेक्टली फिर फोटोज के अंदर फटाफट से चला जाएगा। स्मार्टफोन के अंदर आप दो दो एप्लीकेशन यूज करना चाहते हो, जिसके लिए एक मजेदार स्मार्ट स्लाइड बार का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मैं इस तरीके से हूँ, इधर स्लाइड करूंगा तो यहाँ पर आपको स्मार्ट स्लाइड बार ओपन करना होगा, गेट स्टार्ट करना है। अब इसमें देख सकते हो फोटोज या कोई दूसरी एप्लीकेशन ओपन करनी है तो मैं उसको होल्ड करके इधर स्लाइड करूंगा, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, इधर स्लाइड करने के ऊपर बाद में देख सकते हो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से दो दो एप्लीकेशन चलाने का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसकी साइज को भी छोटा बड़ा कर सकते हो। और यहाँ पर मैं वापस नॉर्मल कर देता हूँ। अब दोबारा इसमें स्मार्ट स्लाइड बार क्लिक करते हो तो ऊपर एक ऑप्शन मिलता है फाइल डॉक का, जिसमें क्या होता है आप कोई भी स्क्रीनशॉट वगैरह लेते हो तो जैसे मैं आपको करके दिखा देता हूँ। ओके, अब ये स्क्रीनशॉट आ चुका है, मैं इसको डायरेक्टली यहाँ पर आप है जो इसमें एक बार थ्री फिंगर से डाउन करके भी स्क्रीनशॉट ले सकता हूँ।
इसको फाइल डॉक के अंदर सेट कर सकता हूँ यहीं से। और मैं डायरेक्टली यहीं पर क्या होगा गाइस, अगर किसी को व्हाट्सएप पर या यूज़ करना है, कोई नंबर वगैरह देखना है, तो मैं फाइल डॉक के अंदर जाकर यहीं से इसमें देख सकता हूँ। अगर आप इस स्मार्टफोन के अंदर दो दो एप्लीकेशन एक साथ में यूज करना चाहते हो तो बस रिसेंट बार को यूज करना है। जैसे फोटोज हो गया, इस थ्री डॉट के ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन मिलेगा, जिसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर कुछ इस साइज में इसको ओपन कर सकते हो। इसकी साइज को भी यहाँ से छोटा बड़ा करके इसको स्क्रीन पर कहीं पर भी एडजस्ट कर सकते हो। और नीचे की साइड में आप इसमें कैमरा, कोई अदर एप्लीकेशन, दो दो एप्लीकेशन एक साथ में चला पाओगे। इस तरीके से आप दो दो एप्लीकेशन में एक साथ में ऑनलाइन रहकर चैटिंग भी कर सकते हो। अब बात करते हैं प्राइवेसी के लिए। इस स्मार्टफोन के अंदर कोई भी फोटोज, एप्लीकेशन हाइड करना चाहते हो तो सिंपल आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है, कोई दूसरी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करोगे, फिर नीचे की तरफ स्लाइड करना है, यहाँ पर app lock, hide hide application का ऑप्शन मिल जाता है। तो बस इनमें से आपको बस एक बार सेटअप करना होगा। फिर सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको पासवर्ड वगैरह, पैटर्न वगैरह सेट करके रख लेने। जैसे मैं एग्जाम्पल ये वाला सेट कर देता हूँ, फिर एक क्वेश्चन का आंसर देना है। इसमें क्या होता है गाइज, जैसे कि अगर आप ये पासवर्ड भूल जाते हो तो इसमें वेरीफाई कर पाओगे। अब जो एप्लीकेशन हाइड करना चाहते हो, जैसे मैं क्रोम को हाइड कर देता हूँ, बस उसके लिए एक आपको सेटिंग के ऊपर क्लिक करके कुछ कोड्स लगाने हैं। स्टार्ट के अंदर हैच होना चाहिए, लास्ट के अंदर हैच होना चाहिए। फिर राइट के ऊपर क्लिक करोगे, डन। अब अपना सेटअप कंप्लीट हो चुका है। और इसी तरीके से आपको मैंने दिखाया, जैसे कि आप ऐप लॉक में भी ऐप लॉक लगा सकते हो, वही पासवर्ड काम आ जाएगा। फिर आपको गोइट करना है और क्रोम को यहाँ पर, जैसे कि मैं दूसरी एप्लीकेशन के ऊपर लॉक लगा देता हूँ, वो भी आप यहाँ पर इसको ओके करके फिर नीचे की साइड में आप लॉक लगा सकते हो। इसमें फिंगरप्रिंट यूज करना चाहते हो तो वो भी यहाँ से कर सकते हो। अब मैंने जो एप्लीकेशन हाइड की थी वो कहाँ पर शो होगी, इसके लिए आपको जो कोड लगाए थे आपने स्टार्ट में हच वगैरह, वो आपको इसमें डायलर के अंदर जाना है और यहाँ पर हच वगैरह लगाकर इस तरीके से आप इसमें है जो हाइड एप्लीकेशन देख सकते हो। है ना गाइज मजेदार ट्रिक। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, आपके सपोर्ट की जरूरत है। दोस्तों इस बार स्मार्टफोन की यूआई को बहुत ही ज्यादा क्लीन किया है, कोई फालतू एप्लीकेशन नहीं है। फिर भी जो ये एप्लीकेशन है उनको भी आप एक फोल्डर के अंदर डाल सकते हो, जिसमें आप कस्टमाइजेशन का ऑप्शन भी मिल जाता है। इसको छोटा बड़ा करना है वो भी यहाँ से डायरेक्टली आप कर पाओगे। और रिमूव फोल्डर के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ से सारी एप्लीकेशन आपको शो भी हो जाएगी। वैसे स्मार्टफोन की लॉक इस होम स्क्रीन के ऊपर टैप करके रखते हो तो यहाँ पर ट्रांजैक्शन का ऑप्शन मिलता है। जैसे आप इस तरीके से स्लाइड करते हो तो अभी नॉर्मल है, लेकिन आप इसको चेंज करके कुछ इस तरीके की स्टाइल वगैरह में भी चेंज कर सकते हो, जो स्मार्टफोन की यूआई को और भी ज़्यादा मज़ेदार बनाता है। वैसे हर बार की तरह जैसे इसमें नीचे स्क्रॉल डाउन करते हो तो मेरे बहुत सारे भाई पूछते हैं कि इसमें एनएफसी का सपोर्ट है या नहीं, तो मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ, इसमें एनएफसी का सपोर्ट तो मिल जाता है। इसके अदरवाइज स्मार्टफोन के अंदर आपको बहुत सारी ऐसे नीचे नोटिफिकेशन वगैरह देखने को मिलते हैं। अपन क्या करते हैं, गलती से एक साथ में इनको क्लियर ऑल कर देते हैं, बाद में पता लगाना होता है कोई काम की नोटिफिकेशन तो नहीं थी। तो पहले एक सेटिंग ऑन करके रख लेनी है, सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के ऊपर क्लिक करना है। नीचे आने के बाद में मोर सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगे तो इसमें आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन देखने को मिलेगा सबसे लास्ट में। इसको जाकर इसको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में गाइस क्या होगा, जैसे आप कोई भी यहाँ से जो क्लियर ऑल करते हो मैसेज वगैरह हिस्ट्री, तो वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगी और ये भी बता देगा कौन सी एप्लीकेशन का मैसेज था, कौन सी एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन था और कितनी बजे था। तो है ना गाइस कमाल की ट्रिक्स। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको एक फोटो कटआउट का ऑप्शन भी मिल जाता है, एंड्रॉइड 14 है। तो जैसे कोई भी फोटो के बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हो या कट करना चाहते हो, बस उसके ऊपर क्लिक करके रखना है आपको कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर देख सकते हो आसानी से है जो इसको रिमूव कर लेता है। इसको आप स्टिकर वगैरह भी बना सकते हो। एक इसमें फोटो इरेज का ऑप्शन मिलता है, जिसमें क्या होता है जैसे आप एडिट के ऊपर क्लिक करोगे, ओके करना है, फिर यहाँ पर आप स्लाइड करके इरेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा। लेकिन उसके लिए आपको डेटा वगैरह कनेक्ट करके रखना है, नेट यूज करना है। अब जैसे अगर इस फ्लावर को रिमूव करना है तो इरेज के ऊपर क्लिक करके इसके ऊपर इरेज करोगे तो ये फ्लावर रिमूव हो जाएगा। बस यहाँ पर आपको बॉक्स की फोटो देखने को ही मिलेगी। इसके अलावा इस स्मार्टफोन में दो एप्लीकेशन चलाना चाहते हो जैसे फोन पे, स्नैपचैट, इंस्टाग्राम, तो बिल्कुल चला सकते हो। आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है, ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर ऐप क्लोनर का ऑप्शन मिलेगा जिसके अंदर आप जाकर यहाँ पर दो दो एप्लीकेशन चला सकते हो। बस उसके लिए आपको डाउनलोड करके रखना होगा। इस स्मार्टफोन की बैटरी हेल्थ का भी आप ख्याल रख सकते हो। बैटरी के ऊपर आपको क्लिक करना है, नीचे स्लाइड करना है और बैटरी हेल्थ यहाँ से चेक कर सकते हो। अभी हमारे जैसे स्मार्टफोन में की बैटरी 100% है। और इसमें आपको एक स्मार्ट चार्जिंग का ऑप्शन भी मिलता है। अगर आप स्मार्टफोन को जल्दी चार्ज करना चाहते हो तो इसको ऑन करके चार्ज करना, स्मार्टफोन और भी ज़्यादा फास्ट चार्ज होगा स्मार्ट चार्जिंग। और यहाँ पर स्टॉप चार्जिंग का ऑप्शन मिलता है। अगर आप स्मार्टफोन को नाइट में यूज करते हो, जैसे चार्ज लगाकर छोड़ देते हो, तो ये ऑन कर देना, ये आपकी बैटरी को काफ़ी हेल्थ का ख्याल रखेगा। जिसमें क्या होगा, 80% मोबाइल होने के बाद में स्मार्टफोन चार्ज होना बंद हो जाएगा और पूरी रात, पूरी नाइट के अंदर अगर मोबाइल चार्ज लगा भी रह गया तो पूरी रात में अपना स्मार्टफोन की बैटरी खराब नहीं होगी। तो दोस्तों ये थे इस स्मार्टफोन के मजेदार Hidden Features है। अगर आप कमेंट करते हो तो मैं पार्ट 2 वीडियो भी बना डालूंगा। बस उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट करना है, मैं आपको रिप्लाई या फिर उसके ऊपर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट मजेदार वीडियो में। बाय बाय। स्मार्टफोन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना।